हेलो फ्रेंड्स मैंसेल सीएक अर्थिक जोशी आज हम बात कने वाले हैं जिस्ट प्रोविजिन्स फॉर रिल इस्ट सेक्टर पहले समझते हैं कि रिल इस्ट में कहां जिस्ट लगना है और कब जिस्ट नहीं लगना है अगर आप फ्लेट कर रहे हो एज इन्वेस्ट और अगर अगर आप एजब बिल्डिंग बांद रहे हो तो आपको कब जीएस्टि चार्ज करना है जब उस पूरा अगया जब आपने पूरी बिल्डिंग कर ली और फिर कोई इन्वेस्टर आपके यहां इन्वेस्ट करने आ रहे है और फिर कोई बायर आ रहा है उस केस के अंदर आपको तो GST separately charge नहीं करना है तो यह चीज़ देन रखो कि जब कब GST चार्ज करना है before completion of certificate अगर को invest कर रहा है तो उस case में GST चार्ज करना है और after completion of certificate अगर फिर आप invest कर रहे हो तो GST चार्ज नहीं होगा तो ऐसे investor यह हमेसे अधियां रखना क्योंकि बहुत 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 क्लाइंट्स के फोन आते हैं और यह चार्ज नहीं कर रहा है तो क्या है यह इसका बेजिक फंडा यह है अभी समझते हैं कि जिस्ट का रेट्स क्या है तो ओल्ड रेट्स वर्सिज नियु रेट्स गवर्मेंट ने सब्सक्राइब यह तो ठीक है यहां विट आईटी सी था अभी इन दोनों के अंदर क्या फरक है यह पहले समझो ताकि पता चले कि हमें फाइदा हुआ रेट्स गटने से नुकसान हुआ तो आपको समझाता हूं एक बिल्डर था एक बिल्डर को एक प्रॉपर्टी या एक सिमेंट की तीन सो रुपए उसको अठाट का जी चार्ज कर रहा था उसको क्रैडिट में रहे थी विटाइटी सी तो उसको वह 18 परसंट के हिसाब से वह हुई उसको 354 रुपीज की उसकी टोटल प्राइज वह पर उसको 18 परसंट का बेनिफिट मिल रहा था तो उसका अभी वह 354 रुपीज की उसको सिमेंट की बैक पड़ेगी उस पर इसकी बेनिफिट नहीं ले सकता उस पर आपको 5% और चार्ज करेंगा मतलब 300 रुपए के उपर आपको 5% चार्ज करना है तो और उसके लिए उसका 15 रुपे का 18 रुपे का बढ़न बढ़िया तो आपको पाइजा था अब 5% में इन्वेस्टर को लॉस हो रहा है जबका उसका कोस्ट बढ़ रहा है क्योंकि इन्वेस्टर बिल्डर है वो अपने जैब से कुछ नहीं बरने हो रहा है इस गोईग तो फानली कलेट फ्रम्ट रुपे कंजुमर एस अ कंजूमर भी एव तो पेर मोर कि अगर आपका डॉक्यूमेंटेशन अगर 45 लेक्स के 45 लेक्का बन रहा है और उससे कम बन रहा है सेकंड अगर आप 660 स्क्वेर मिटर के लेस्ट का कार्पेट एरिया का फ्लेट ले रहा है तो उसकेस के अंदर जीस्टी रेट वो चार्ज करेगा आपसे 1 परसंट और कोमी ऐ से ऐसरोंकर के सब्सक्र vida का अगरे साथी कि नाटी 100 स्कुरीट के ही सब्सक्तेशों एकर उसको फूल गीनों के तो वह अर। यह इसरी सकर करेगा जान में अगर आपकेजुशें कि आपकी लेना है तो एसो बील्डर वेस्ट जो चार्ज करेगा एट को इसको प्रोजेक्ट के अंदर जाते हैं तो उसके अंदर के जी एस्ट रेट 5 पर संद मतलब से एक्सेट्र से बड़ा स्वेट ले रहा है यह 90 स्क्वेटर मीटर से बड़ा ले रहे उसके से अंदर वह 5% जीएस्ट फरना पड़ेगा और अगर मैं एफुटेबल हाउसिंग के अद प्रोजेक्ट के अंदर 15 पर से ज्यादा नहीं होना जी तो एक लागा 15 पर से ज्यादा अगर कम है कमर्सल कॉंप्लेक्स और कमर्सल एरिया उसके अंदर तो वह रियल इस्टेट रियल इस्टेट अफोड़ेबल हाउसिंग चला गिए और बाकी केस नॉर्मल में आगए जहां आपको 5% जीएस्ट बी अप्ली का बूल हो जाएगा तो एजए इन्वेस्ट करना है कि अगर हम हुआ इन्वेस्ट कर रहा है कि अंदर हम फ्लैट स्केस के अंदर हम पसेंट लगना है पर वही केस के अंदर हम जा रहे है अगर कमर्सल के अदर फाइप पसेंट जीए इसमें नहीं मिलेगा तो एज़ा इन्वेस्टर 5% वी हैव टूपे और लेज रोंट फंडा ऑफ-ई- तो अगर आप और देखने जाओना तो यह प्रोजेक्ट में कोई इन्वेस्ट करेगा और वह स्यूर है वह पास करेगा इन्वेस्टर को तो उसको 12 पसंद देने के बाद भी उसको फाइदा होने वाला है तो अब देखते हैं कि जो जैसे मैं आगे बोला कि ITC का क्या वार जमिल आएगा जिस्ट कंप्लाइंस पॉर इंपूर्ट सर्विस फ्रम अन्रेइस्टर गया तो जो वन परसंट में जा रहे हैं और फाइव परसंट में जा रहे हैं विदाव एक चार 2019 से अप्लिकबल हो गया मतलब जो ऑन्गोइंग प्रोजेक्ट थे जो एक चार 2019 से पहले चल रहे थे उनके पास तो दोनों ऑप्सन थे क्या आप चलाओ पूराने में चलके क्लोस कर दो पर जो एक चार 2019 के बाद के प्रोजेक्ट है उनको कंपलसरी नए ऑप्सन में जाना है यह यह अगर अभी सिमेंट के उपर आता है सिमेंट अगर उसने अन्रेश्टर डिलर से परचेस की तो 18-28 पसंट उसको आर्सी अंभाया आर्सीम उसको पे कर देना है गवर्मेंट को तो बले वो 300 रुपए गुने रहे रहा है विदाउट जेस्ट तो उस पेसा 28 तका गिनो और गवर्मेंट क इसको पे कर देना से फाइनलि क्या मुझा बिल्डर का कॉस्ट गुर्ट गणा लेंट तो मिल रहा है उसको लेंट तो पता है लेंट पर कोई सटी लगता नहीं है ट्रांसफ़र डेवल्लोपेंट डेवल्ट तो यह किसके का अंदर भी ऐल रिक्वार्मेंट पर जो भी कॉ पोकेट में एड करना है कि अभी इसके अंदावर क्या सब्सक्राइब प्रोजेक्ट वाइस अकाउंट ऑफ परचिस वोट इट से फॉर एजब बिल्डर और एजब प्रोजेक्ट डेवलोपर आपका एक गुजरात में चल रहा है और दली में चल रहा है तो और सब्सक्राइब प्रोजेक्ट के अंदर आपका 80% से कम हो रहा है तो उसकेस के अंदर करना है तो उसके ऊपर आपको RCM करना है और आपको गवर्मेंट को भरना है इन सोट गवर्मेंट चाहती है कि हमें पैसे दो 80% तक तो आपको आपको गवर्मेंट को GST पे करना ही है on the construction cost दूसरा अगर आपने 80% से जाधा कर लिया से फ़र एक्जांबल आपको 80% के minimum requirements और आपने पर्चेस कर लिया है टोटल रेइस्टर दिलर से 90% तो दस परसे अपने लिके जाओगे नहीं वो उसे साल में सब्सक्राइब करना है और अगर कम पढ़ गया तो आपको 80% में जो कह पाएगी वह आपको एट परसेंट अपको बरना है इंसर्ट कही ना कहीं से आप देखो तो बिल्डर के ऊपर जीएस्ट का बड़न आ रहा है वह बड़न जीएस्टी खुद बिल्डर तो उठाना नहीं है तो बिल्डर पासओन करेगा इन्वेस्टर को तो जो फ्लैट समें 12% जीएस्टी भरन लाने चीए ताकि final benefits consumer को पहुंच सके ठीक है अज के लिए इतना ही यह फंडा बहुत अच्छे समझो कहां इन्वेस्ट कर रहे हो कैसे इन्वेस्ट कर रहे हो 5% ने जाना है 1% जाना है और अगर इसके अंदर अभी भी कहीं confusion है तो you can contact us हमारे contact रीटों से cacarthik85 at gmail.com और mobile नमर है 98249 64309 have a good day bye